आज हम आपको एक ऐसी प्रेरणादायक कहानी सुनाने जा रहे हैं जो न केवल यूपीएससी की कठिन परीक्षा को पास करने की है, बल्कि ये कहानी है उस अदम्य साहस, संघर्ष और दृढ़ संकल्प की जो किसी भी कठिनाई को पार कर सकता है। ये कहानी है केरल की पहली आदिवासी महिला आईएएस अफसर श्रीधन्या सुरेश की, जिन्होंने तमाम मुश्किलों का सामना करते हुए अपने सपनों को साकार किया। श्रीधन्या का जन्म केरल के एक छोटे से आदिवासी गांव में हुआ था। उनका बचपन बेहद गरीबी में गुजरा। उनके माता-पिता बहुत साधारण जीवन जीते थे और परिवार की आर्थिक स्थिति भी बहुत खराब थी। लेकिन इन तमाम मुश्किलों के बावजूद श्रीधन्या के माता-पिता ने उनकी शिक्षा में कोई कमी नहीं छोड़ी। पढ़ाई का जुनून श्रीधन्या के दिल में बचपन से ही था। वे पढ़ने में हमेशा अव्वल रहतीं और खुद को किताबों में डुबाए रखतीं। लेकिन जब आर्थिक स्थिति शिक्षा के रास्ते में रुकावट बनी तो उन्होंने हार मानने की बजाय इस चुनौती को स्वीकार किया। गरीबी में पली श्रीधन्या ने जूलॉजी में मास्टर्स की डिग्री हासिल की। अपनी पढ़ाई के बाद उन्होंने एक आदिवासी हॉस्टल में वार्डन की नौकरी की। इस नौकरी से मिलने वाली सैलरी से वे अपने परिवार की मदद करतीं और अपनी आगे की पढ़ाई भी जारी रखतीं। हालांकि उनकी इच्छा सिर्फ एक साधारण नौकरी करने की नहीं थी। उनके मन में हमेशा से बड़ा सपना था आईएएस अफसर बनने का। वार्डन की नौकरी के दौरान श्रीधन्या ने यूपीएससी की परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी। वे जानती थीं कि यह रास्ता आसान नहीं होगा, लेकिन उनके पास दृढ़ निश्चय और साहस था। उन्होंने 2018 की यूपीएससी परीक्षा के पहले दोनों चरण पास कर लिए। लेकिन जब इंटरव्यू देने का वक्त आया तो उनके पास दिल्ली जाकर इंटरव्यू देने के पैसे भी नहीं थे। इस कठिन परिस्थिति में उनके दोस्तों ने उनकी मदद की और उन्होंने दिल्ली जाकर इंटरव्यू दिया। यह उनका निर्णायक मोड़ साबित हुआ। श्रीधन्या ने न सिर्फ इंटरव्यू में सफलता पाई, बल्कि पूरे देश में 410वीं रैंक हासिल कर ली। इसके साथ ही वे केरल की पहली आदिवासी महिला आईएएस अफसर बन गईं। यह उपलब्धि न केवल उनके परिवार के लिए बल्कि पूरे आदिवासी समुदाय और समाज के लिए गर्व की बात है। श्रीधन्या की यह सफलता हमें सिखाती है कि अगर हमारे पास साहस, मेहनत और दृढ़ निश्चय है तो कोई भी कठिनाई हमें हमारे सपनों से दूर नहीं कर सकती। यूपीएससी जैसी कठिन परीक्षा को पास करना आसान नहीं है। हर साल लाखों लोग इस परीक्षा की तैयारी करते हैं, लेकिन उनमें से केवल कुछ ही इसे पास कर पाते हैं।
ये परीक्षा केवल किताबों से सीखने की नहीं, बल्कि आत्मविश्वास, दृढ़ संकल्प और कड़ी मेहनत की परीक्षा होती है। श्रीधन्या की कहानी हमें यही सिखाती है कि अगर इंसान अपने सपनों को पाने के लिए पूरी शिद्दत से मेहनत करे तो कोई भी मुश्किल उसे रोक नहीं सकती। तो दोस्तों, चाहे परिस्थितियां कितनी भी मुश्किल क्यों न हो, हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए। संघर्ष हमारे जीवन का हिस्सा होता है और वही हमें मजबूत बनाता है। श्रीधन्या सुरेश की कहानी उन लाखों लोगों के लिए एक प्रेरणा है जो अपने सपनों को पूरा करने के लिए कठिनाइयों से लड़ रहे हैं।